नमस्कार साथियों, स्वागत है अपने YouTube channel study help हिंदी में। फ्रेंड्स, इसमें हम लोग ntpc me puchhe gye prasn को डिस्कस कर रहे हैं, जो कि आगे आने वाले एग्जाम ntpc CBT-2 और ग्रुप डी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न पर। पहला प्रश्न है, आवर्त सारणी में तत्वों को डैश ऊर्ध्वाधर स्तंभों में विन्यासित किया गया है। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अट्ठारह। आवर्त सारणी में तत्वों को अट्ठारह ऊर्ध्वाधर स्तंभों में विन्यासित किया गया है। आवर्त सारणी में कुल सात आवर्त होते हैं। अगला प्रश्न है, सैनिक विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल कौन थे? इसका उत्तर हो जाएगा option number C Lord Canning. Lord Canning जो कि सैनिक विद्रोह जो अठारह सौ सत्तावन में हुआ था उस समय गवर्नर जनरल थे। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता के बाद दूसरी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ के दौरान जर्मनी के सहयोग से किस इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी? यहाँ पर उन्नीस सौ उन्नीस सौ छप्पन होगा, यहाँ पर न होगा, उन्नीस सौ छप्पन होगा यहाँ पर। के दौरान जर्मनी के सहयोग से किस इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राउरकेला इस्पात संयंत्र। अगला प्रश्न है, डैश एक संचार प्रोटोकॉल है। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा option number D H T T P. H T T P एक संचार प्रोटोकॉल है। इसका फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगला प्रश्न है, दिल्ली मेट्रो की पहली कॉरिडोर का उद्घाटन किसने किया था? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा option number B Atal Bihari Vajpayee. Atal Bihari Vajpayee के द्वारा दिल्ली मेट्रो के पहले कॉरिडोर का उद्घाटन किया गया था। अगला प्रश्न है, ओसीआर का पूर्ण रूप क्या होता है? ओसीआर का पूर्ण रूप क्या होता है? इसका उत्तर हो जाएगा option number A optical character recognition. Optical character recognition. अगला प्रश्न है, डैश की हिंसक घटना के बाद गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था। तो इसमें बताना है कि कौन सी घटना के बाद गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था। इसका उत्तर हो जाएगा option number C Chauri Chaura घटना हुई थी, इसी के बाद जो है कि गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था। अगला प्रश्न है, भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? इस प्रश्न का उत्तर होगा option number A Karnataka. Bhadra वन्य जीव अभ्यारण्य कर्नाटक में स्थित है। The God of small things उपन्यास किसने लिखा है? इसका उत्तर होगा option number C Arundhati Arundhati Roy. The God of small things Arundhati Roy के द्वारा लिखा गया उपन्यास है।
अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कौन थी? इस प्रश्न का उत्तर होगा option number B Kalpana Chawla. Kalpana Chawla अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला थी। कौन सा देश ओपेक का सदस्य नहीं है? इस प्रश्न का उत्तर होगा option number D Kenya. Kenya जो कि ओपेक का सदस्य नहीं है, बाकी अल्जीरिया, नाइजीरिया और वेनेजुएला ये सब ओपेक के सदस्य देश हैं। ओपेक में कुल तेरह सदस्य देश हैं। ओपेक का फुल फॉर्म होता है organisation of the petroleum exporting countries. इसका हेडक्वार्टर है वियना, ऑस्ट्रिया में। मेंबर देश हैं Algeria, Angola, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, the Republic of Congo, Saudi Arabia, the United Arab Emirates और वेनेजुएला। अगला प्रश्न है, केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नागर हवेली से होकर बहने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दमन गंगा। केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नगर हवेली से होकर बहने वाली प्रमुख नदी है दमन गंगा। अगला प्रश्न है, भारत में श्वेत क्रांति मूलतः किस राज्य से शुरू हुई थी? तो श्वेत क्रांति की शुरुआत किस राज्य से हुई थी? गुजरात से। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुजरात। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? इस प्रश्न का उत्तर होगा option number D Pratibha Patil. Pratibha Patil Bharat की प्रथम महिला राष्ट्रपति हैं। अगला प्रश्न है, मादा एनाफिलीज मच्छर इनमें से किस रोग का वाहक है? मादा एनाफिलीज मच्छर इनमें से किस रोग का वाहक है? इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी मलेरिया। मादा एनाफिलीज मच्छर से मलेरिया होता है। डैश भारत का पहला संरक्षित वन है। इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भारत का पहला संरक्षित वन है। किस प्रकार के कोयले में कार्बन की मात्रा सर्वाधिक होती है? इसका उत्तर होगा option number B anthracite. Anthracite के प्रकार के कोयले में कार्बन की मात्रा सर्वाधिक होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी योजना 1973 से भारत में बाघों की आबादी को व्यवहार्य स्तर पर बनाए रखने के लिए भारत सरकार द्वारा संचालित है? इस प्रश्न का उत्तर होगा option number C project tiger. Project tiger जो कि 1973 में लॉन्च किया गया था, यह बाघों की आबादी को व्यवहार्य स्तर बनाए रखने के लिए योजना संचालित है। अठारह में अंग्रेजों ने मुगल वंश के अंतिम शासक डैश को सत्ता से बर्खास्त किया था। तो अठारह में मुगल वंश के अंतिम शासक बहादुर शाह जफर को अंग्रेजों के द्वारा बर्खास्त कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुसार संघ की रक्षा बलों का प्रमुख कौन होता है? इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति। संघ की रक, संघ की रक्षा बलों का जो तीनों सेनाएं हैं उन सभी का सर्वोच्च कमांडर होता है भारत के राष्ट्रपति होते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।